हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education. I am a specialized in lifestyle and the metabolic disease. I am carrying the 15 year experience as a consulting physician. तो आ, मैं आपसे आ, सबसे पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ये एक साइंटिफिक चैनल है जो आपको health education and prevention के बारे में हम एजुकेट करते हैं कंटिन्यूसली। तो कंटिन्यूस आपको अपडेट मिलता रहे उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स करिए, शेयर करिए और आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखिए। तो आज हम बात करते हैं कि हाई ब्लड प्रेशर को क्या डाइटरी मॉडिफिकेशन के द्वारा या लाइफ स्टाइल चेंज के द्वारा या विदाउट एनी medicine क्या ब्लड प्रेशर को मैनेज किया जा सकता है? आंसर इज़ completely yes. यदि आप लाइफ स्टाइल मॉडिफाई कर सकते हैं, आप अपने फूड को चेंज कर सकते हैं and you can change some fundamental lifestyle change आप यदि ला सकते हैं आप अपनी लाइफ स्टाइल में, तो आपको ब्लड प्रेशर की, हाई ब्लड प्रेशर की कोई दवाई लेने की आवश्यकता नहीं है। आप आ, कुछ हम टिप्स आपको देंगे, वो यदि आप टिप्स फॉलो करते हैं तो आपका जो हाई ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल हो जाएगा और आगे आपको ब्लड प्रेशर के कारण कोई दूसरे कॉम्प्लिकेशंस नहीं होंगे। तो सबसे पहले हमें ये जानने की आवश्यकता है कि जो ब्लड प्रेशर है वो क्या है। हाई ब्लड प्रेशर का मतलब है सीधे से शब्द शब्दों में कि हमारे दिल पे, हमारी आर्टरीज़ पे और जो हमारा कार्डियक पंपिंग सिस्टम है उस पर एक एक्स्ट्रा लोड, एक एक्स्ट्रा प्रेशर आ, आ जाता है, उसके कारण हाई ब्लड प्रेशर होता है। तो इसको दूसरे शब्दों में यदि हम समझें तो हमारे दिल को कुछ ज़्यादा काम करना पड़ता है ब्लड को सर्कुलेट करने के लिए पूरी बॉडी के अंदर। हमारे दिल का काम है कि वो ब्लड को पंप करता है और पूरी बॉडी में उस पंपिंग प्रोसेस के द्वारा ही ब्लड सर्कुलेट होता है। तो उस प्रक्रिया में ज़्यादा प्रेशर एग्जर्ट होता है, ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है हार्ट को, जिससे दिल और दिमाग पे लगातार एक प्रेशर, एक दबाव और एक स्ट्रेस बना रहता है, एक टेंशन बनी रहती है, जो आपकी लाइफ के लिए किसी भी तरीके से ठीक नहीं है। अब दवाइयाँ एग्जैक्टली क्या करती हैं, जब आप कोई भी दवाई लेते हो तो ऐसा नहीं है कि दवाई डायरेक्टली उस रूट कॉज को ख़त्म कर देती है, कभी भी ऐसा नहीं होता है। दवाई उस प्रेशर को मेंटेन करती है और नॉर्मल रेंज में रखने की कोशिश करती है। यानी जो रूट कॉज है, जो कारण है, वो आपकी बॉडी के साथ है, वो आपके साथ जुड़ा हुआ है। जब तक आप रूट कॉज को नहीं समझेंगे, जब तक आप रूट कॉज को नहीं बदलेंगे, तब तक आपका ब्लड प्रेशर की बीमारी आपको ठीक नहीं होगी और उसके साथ जो आने वाली दूसरी कॉम्प्लिकेशंस हैं उनको भी आप फिर नहीं रोक सकते। जैसे लंबे समय तक ब्लड प्रेशर रहने से किडनी डिसीज़, आपका रेटिना का कमज़ोर होना, नर्व्स का कमज़ोर होना, मेमोरी पे फ़र्क पड़ना, दूसरा फिर आपका जो कोऑर्डिनेशन है, कंट्रोल है, वो पुअर होना। कुछ समय के बाद हम देखते हैं कि वर्टिगो की प्रॉब्लम डेवलप हो जाती है कुछ लोगों को, और लगातार यदि ऐसा बना रहता है तो आपके दिल के और दिमाग के दौरे का रिस्क भी आपके साथ जुड़ जाता है। बट यस, यदि आप ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ लेते हैं तो वो रिस्क ज़रूर कम हो जाता है और उससे आप एक नॉर्मल ब्लड प्रेशर के जोन में बने रहते हैं। लेकिन ब्लड प्रेशर की दवाई कोई कंप्लीट सॉल्यूशन नहीं है, कोई कंप्लीट क्योर नहीं है, कोई रूट कॉज का रिमूवल नहीं है। तो अब हमें ये समझना है कि हमें हाई ब्लड प्रेशर यदि हमें है तो हम रूट कॉज को कैसे एलिमिनेट करें, हम रूट कॉज को कैसे रिमूव करें और हम नॉर्मली ब्लड प्रेशर को कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात आती है कि हम मॉर्निंग शेड्यूल से शुरू करते हैं। आप मॉर्निंग एम्प्टी स्टोमक पानी पिएँ 400 टू 500 ml। यदि हल्का गर्म पानी पिएँ तो बहुत अच्छी बात है। और यदि आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है, आपको गैस बनती है, आप यदि ओबीज़ हैं और आपका फैटी लिवर है, तो आप एक चम्मच त्रिफला या चार टैबलेट त्रिफला की आप गर्म पानी के साथ खाएँ या हनी के साथ त्रिफला मिक्स करके उसको आप चाट के खाएँ। पहली बात, सबसे पहला काम आपको ये करना है। दूसरे पॉइंट पे आप मॉर्निंग एक्टिविटीज़ से फ्री होके आप 30 मिनट वॉक करें। 30 मिनट नॉर्मल रिस्ट वॉकिंग, यानी पैदल चलना है आपको, तेज पैदल चलना है, दौड़ना नहीं है। सेकंड पॉइंट ये है कि दौड़ने के, दौड़ना नहीं है और पैदल चलने के दौरान आप मैक्सिमम ट्राई ये करेंगे कि आप नेज़ल ब्रीथ करें, मतलब आप नोज़ से लंबे सांस लें और नोज़ से ही लंबे सांस छोड़ें, माउथ को मैक्सिमम टाइम आप क्लोज रखें। इसके बाद 30 मिनट के बाद आप कंप्लीटली एक उस जोन में आ गए हैं, एक डिटॉक्स हो गया है, एक एरोबिक्स हो गया है, एक रिमूवल हो गया है स्ट्रेस का आपकी बॉडी से। अब आप कंप्लीटली आराम से बैठ जाएं और काउंट करके 100 टाइम्स आप अपनी ब्रीथ पे कंसंट्रेट करें, यानी नेज़ल ब्रीथ करना है अब 100 टाइम्स, मतलब नोज से आपको लंबा सांस लेना है और लंबा सांस छोड़ना है, मतलब पेट को अंदर खींचेंगे सांस बाहर, पेट अंदर खींचेंगे पूरा सांस बाहर। लेकिन मेक श्योर आप स्ट्रेन ना डालें, आप झटका ना मारें, आप फोर्स से ताकत से ये ना करें, नॉर्मल ब्रीथ को जाने दें और नॉर्मल ब्रीथ को आने दें, यानी नेज़ल ब्रीथ को लंबा करना है और नेज़ल ब्रीथ को लंबा ही लेना है, मतलब इनहेल करना है और एक्सहेल करना है। आप काउंट करके 100 टाइम ये करिए, आपका जो ब्लड प्रेशर है वो within a one day 10 to 15 आपका कम हो जाएगा। और रेगुलरली यदि आप ये करते हैं तो कुछ दिन में आप ये अंतर पाएंगे कि वो ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो गया है। अब हम आते हैं फूड पर। आपको 3 टाइम्स में से केवल एक टाइम अनाज खाना है, यानी आफ्टरनून में आप अपनी चॉइस का खाना ले लीजिए, जिसमें आप चपाती खा सकते हैं, आप दाल खा सकते हैं, हरी सब्जी खा सकते हैं, प्लस कर्ड खा, खाना है आपको आफ्टरनून में। मॉर्निंग का जो ब्रेकफास्ट होगा आपका, वो आप पोहा खाएं, आप खिचड़ी खाएं, आप दलिया खाएं, आप कॉर्नफ्लेक्स खाएं, आप मल्टीग्रेन दलिया खाएं।
आप इन सब के साथ you can take curd, but curd make sure कि बहुत ज़्यादा फैट वाली कर्ड नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आता है कि हम आफ्टरनून यानी इवनिंग फाइव ओ क्लॉक और रात को क्या खाएं। रात में आप हरी सब्जी और दो चपाती खा सकते हैं, या फिर आप फ्रूट्स और vegetables, आपको दो मील फ्रूट्स vegetables fibres के बनाने होंगे, जिसमें आपका एप्पल शामिल करें, जिसमें आप चुकंदर शामिल करें, गाजर शामिल करें, टमाटर शामिल करें, ये सब आपको लेना होगा। प्लस सब हरी सब्जियां और लाल सब्जियां आप ज़्यादा से ज़्यादा खाएं, लेकिन मेक श्योर कि आप कुछ फूड रिस्ट्रिक्शंस हैं जो आपको एक्सक्लूसिवली करनी होंगी। आप पैक्ड फूड ना खाएं, आप जंक फूड ना खाएं, प्लस नॉन वेज में आप मटन कंप्लीटली बंद कर दें, एग बंद कर दें, और ड्राई फ्रूट्स के अंदर केवल आप एक वॉलनट खा सकते हैं, अखरोट, काजू, बादाम, मूंगफली ये भी आपको बंद करना होगा, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर के केस में यदि आपका कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड यदि बढ़ेगा तो आपका ब्लड प्रेशर भी बढ़ेगा, आपको obese भी आप होंगे और आपका फैटी लिवर भी होगा। इसके बाद ये आता है कि लोग बोलते हैं कि आठ से दस गिलास पानी पियो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जब आपको प्यास लगे तब आप पानी पिएं और जब आपको, अ, भूख लगे तब आप खाना खाएं, but make sure twenty five to thirty grams fibres, vegetables and fruits intake रखें प्रॉपरली। अब इसके बाद ये बात आती है कि भाई आप ब्लड प्रेशर की यदि दवाई लेते हैं तो फिर हम कैसे इसको डील करें। यदि आप ब्लड प्रेशर की दवाई लेते हैं तो दवाई कंटिन्यू रखें, बट जब ये शेड्यूल आप बनाएंगे, जब ये डाइट प्लान आप फॉलो करेंगे, जब ये एक्सरसाइज आप करेंगे, तो कुछ दिन के बाद आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा कम हो जाएगा। With consultation with the physician, और आप अपने डॉक्टर से बात करके अपनी डोज कम कर सकते हैं और थ्री मंथ्स में आप देखेंगे कि आपकी दवाई कंप्लीटली बंद हो गई है। अब हम आते हैं दूसरे पॉइंट पे कि ब्लड प्रेशर के पीछे genetic reason, stress, sleeping disturbance और भी दूसरे कारण होते हैं। आपको एट आवर्स का स्लीप लेना है, स्ट्रेस को मैनेज करना है, प्लस पॉजिटिव थिंकिंग रखनी है, और यदि आप obese हैं तो आपको इमीडिएटली वेट घटाना है, यदि आपका फैटी लिवर है तो आपको उस पर काम करना है, और यदि आपको कोई किडनी डिसीज़ है, किडनी का कोई कंसर्न है, तो मेक श्योर कि उसकी दवाई आपको कंटिन्यूस लेनी है। यदि आपको कोलेस्ट्रॉल है, यदि आपको ट्राइग्लिसराइड्स है, आपको यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, तो इन सबको आपको मैनेज करना होगा और इन सबको हम right food with the right exercise with the right attitude हम डील कर सकते हैं। आप स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए पॉजिटिव एंगेजमेंट करें, जिसमें मेडिटेशन हेल्पफुल है, सूर्य नमस्कार आप करें, मॉर्निंग में आप एक्सरसाइज आप करें, प्लस एरोबिक्स आप करें, फाइबर इंटेक रखें, प्लस आप अपने खाने में एंटीऑक्सीडेंट ऐड करें, विटामिन सी ऐड करें, जिसमें कि red green vegetables as well as the fruits.
बट आप चोकर लें, उसके साथ साथ आप चुकंदर का जूस, गन्ने का जूस और लौकी का जूस, ये तीन टाइप के जूस हैं जो आप अपने खाने में शामिल करें, जो कि आपके ब्लड प्रेशर को नॉर्मलाइज करने में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको मदद करते हैं। सॉल्ट, स्वीट्स एंड फैट ये मिनिमाइज़ करें, और यदि ये बिल्कुल बंद कर सकें रिफाइंड फूड को, तो that is good for your health. Thank you very much and take care yourself.